उनका सोचना सच ही था। हेड रूम में थे। मैं रूम के आगे बरामदे में खड़ा था। काफ़ी देर हो जाने पर भी अंदर आने को नहीं कहा था। पीरियड समाप्त होने के पहले ही वे स्वयं बाहर आ गए थे। सब्जेक्ट बदल रहे हो ना? नहीं सर। तकलीफ़ें उठानी पड़ेंगी। आपकी दया सर। बीए ऑनर्स के बजाय बीए TELUGU पढ़ो। तुम्हारी भलाई के लिए ही कह रहा हूँ। यूनिवर्सिटी छोड़कर चले जाओ। एसी कॉलेज में ही बीए में दाखिला ले लो। कृपया करके TELUGU भाषा से ही बीए ऑनर्स पढ़ने दीजिए सर। नुकसान उठाना पड़ेगा। आपकी दया से। मेरी बात सुनो। मुझे अपने डिपार्टमेंट में अपने शिष्य की तरह बने रहने दीजिए सर। तुम्हारा दुर्भाग्य है। चले जाओ। कहा। डिपार्टमेंट में रहते हुए क्लास अटेंड न करना कह यह दूसरी बार है। मुझे इस प्रकार की परिस्थिति पसंद नहीं है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ। मैं सब्जेक्ट नहीं बदलूँगा और यूनिवर्सिटी छोड़कर नहीं जाऊँगा। यह बात सबको मालूम हो गई थी। इसके पहले ऑनर्स क्लास में आने वाले आवेदन पन्नों को अपनी पसंद के अनुसार प्रवेश दे दिया करते थे। स्वतंत्रता आने के बाद नए सिरे से नियमों को बनाने के बाद मेरिट ऑर्डर पर सीटों का प्रदान करना अनिवार्य कर दिया गया था। इस प्रकार मुझे सीट मिली। नियत निबंधन के अनुसार मुझे मिले सीट को अपने हिसाब से बदलने का भरसक प्रयत्न किया। मेरे जिद को देखकर हर्षित ना हुए, पर दुखी अवश्य हुए। अस्पृश्य और चमार विद्यार्थी ने इसके पहले ऑनर्स की पढ़ाई नहीं की। TELUGU में एमए करने वाले कुछ ईसाई मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से उत्तीर्ण हुए, लेक्चरर हुए। अस्पृश्य विद्यार्थी को दूर पर खड़े होकर रहना वे देख सकते हैं, बैठे रहना नहीं देख सकते हैं। पहली बेंच पर बैठने से शास्त्री की तरह सहन नहीं कर सकते हैं। इसे समझाने में देरी हुई। समझने के बाद अक्कड़पन और हटा गया, वह लगन में बदल गया। मैं दोनों हाथ जोड़कर अपने मास्टरों को नमस्कार करने पर सिर नहीं हिलाया करते थे, मुझे देखा तक नहीं करते थे, मेरे अस्तित्व को देखा भी नहीं करते थे। यह देख मैं दुखी हुआ करता था, रुलाई भी आ जाया करती थी, मेरा दम घुटने लगता था, छाती में दर्द होने लगता था। इतने परायपन का अनुभव मैंने कभी कहीं नहीं किया था। कक्षा में दम घुटता सा लगता था। समुद्री हवा बड़ी बड़ी खिड़कियों से अंदर झांके के साथ आ जाया करती थी, पर मुझे प्राणवायु की कमी थी, वह मुझ तक पहुँच नहीं रही थी। हमारे गांव में बापिस्ट स्कूल, गुंटूर में Christian high school, Christian college में हमारे मास्टरों ने, लेक्चरारों ने, पंडितों ने प्रेम से मुझे देखा।
यह क्या घोर कलयुग आ गया है। दोनों मास्टर TELUGU छोड़ देने की कह रहे हैं। सभी सार नमस्कार करने पर भी देखते तक नहीं हैं। देखने पर उनका चेहरा तमतमाने लगता है। मुझे लपटों में घिर जाने जैसा लगता था। TELUGU ऑनर्स की कक्षा में अटेंडेंस नंबर लेकर नहीं अपितु नाम पुकार कर लिया जाता था। शास्त्री जी मेरे नाम को अटेंडेंस लेते समय विचित्र प्रकार से बोला करते थे। ई नक्का कहा। नक्का का अर्थ TELUGU में सियार से होता है। सभी क्लासमेट्स हंस दिया करते थे। मुझे रुलाई आ जाती थी। हफ्ते दस दिन हो गए पर वह मेरा नाम वैसे ही पुकारा करते थे। क्लासमेट्स उसे सुनने के आदी होने के कारण कुछ और सहानुभूति हो जाने से कुछ हद तक हंसना बंद कर दिए थे। कुछ समय बाद मुझे खीज हो आई और सर के पास जाकर बोला, मेरा नाम इनाक है या ई नक्का नहीं है। मैंने उन्हें समझाया, TELUGU अजंत भाषा है ना, इनाक कह ही बुलाना चाहिए। अंग्रेजी के नाम इसी तरह बुलाए जाते हैं। सीखो इंग्लिश व्यक्ति से, इंग्लिश TELUGU ऑनर्स, इंग्लिश नाम। दोरा साहब गोरे लोग प्रवेश ले रहे हैं यहाँ TELUGU पढ़ाने के लिए, TELUGU पढ़ने के लिए, मोल लिया परेशानी को कुड़ने के लिए।